पर पाज़ा जैने हैं कि अब आखिखा कि देखा नहीं है अब यह थोड़े जागे नहीं थे जो जबसे जो नहीं है जो फुले जो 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 आखेखा आजी वापस आजी कहा दर्द हो रही है इधर यह आज़ा कोई बाद लेट चाहिए पुश्पाजी को जो रेडिक लोग पैथी है राइट साइड में है लेफट में तो कोई दर्द नहीं अगर लेफ्ट को में लिफ्ट करते हैं इसलार सेवन्टी तथ है इसमें उठांगा अगर दर्द हो तो मेरे को बताना था थर्टी डिग्री पर ही इनको पॉजिटिव आ रहा है थर्टी डिग्री बहुत पेंफुल है और इनको से लेड़ महिने से यह पेन हो रहा है हलांकि कि अभी कोई neurological deficit नहीं है और जैसे इनका प्रेशर कम होगा यह इनका पेन रिलीव हो जाएगा यह पुश्पजी का MRI है लंबर स्पाइन का यह वर्टिब्र है इनके बीच में यह डिस्क है यह जो हमारी डिस्क है यह L45 है जिसमें इनको प्रॉब्लम है तो नॉर्मल डिस् बिल्कुल content होती है और यह जो spinal cord है black cord की इसमें और डिस्क में गया होता है कि आभी space होता है लेकिन यहां अगर आप देखें तो L45 की जो डिस्क है वो फूरी बाहर आ गई है यहां तक आ गई है और यह spinal cord को प्रेस कर रही है जो space is spinal cord को बहुत tight हो गया है अब हमें यह और left side में space होता है nerve roots के लिए अब हम आते है L45 तो यहां आप देखेंगे कि पूरी जो डिस्क है वो बाहर आ गई है और right side का पूरा area block की है अलांकि left में थोड़ा सा pressure है लेकिन right बिल्कुल blocked है इसी वजह से इनको जो radiculopathy है जो pain हो रहा है वो right leg में हो रहा है left में नहीं ह अब बाद से आया है UP से आया है मताची टकलीफ इंग अब से शुरू ही अपो एड़ नहीं हो जो ही तो गयं है कैसे शुरू ही थी मैं पत्ता पाणी करके बैंस को कारी चांग थी आव अजी अजी आव बीस की लोगी ती आव यह अजी और बस दरीकित का लगा यह वह चु सिर्फ कमर में दर्द हो था या टांग में भी हो था था पहले कमर में हुआ ज्या तोगी था डाक्टर माकर बेढ़ दोवी जा जाना कि अग्यां एक अजी कि अग्या टेश ने ही कि अग्या में शुवादिया मेरा कि भीजा जी प्रोदमता इन बाद ये अग्यां कि आ डेना है भीज़िया ये शुवाना, के लिव पागा अधक है, वेर लिखी कि एक तरफ क प्रश चलता ही हो तो जैसे अब डेढ़ महिने से आप देख रहे हो दर्द बढ़ रहा है देढ़ हो गया है तो दर्द बढ़ रहा है दर्द पूरा बद रहा जितना बहता रहा है लेकिन आपका पैद सुननी हुआ और पशाब में कोई दिक्कत नी आया है इस टाइम पे तो जैसे माताजी का तकलीफ हो रही है तो आपने लाहू को पता चला कि डिस्की प्रॉब्लम में सब्सक्राइब करवाई थी हमने करेब 15-20 दिन बार 15-20 दिन बार तो तो आपने सर्जरी जैसे गया एक महीने से वेट कर रहा आप सब्सक्राइब क्यों आपने नी सोचा अब सब्सक्राइब को पता लग जाता है कि इसमें क्योंकि सारी स्ट्रक्चर मेगनिफाइब दिखती है कोई अंदर ज्यादा हम बहुत बड़ा कटने ही लगाता है को ब्लीडिंग नहीं होती है तो इसलिए ना तो कॉम्ट्रिकेशन के चांसेज है ना ब्लीडिंग के चांसेज है यह आप इंसीजन देख सकते हैं पुर्षपा जी का जस्ट फिंगर ब्रेट्थ उंगली की चुड़ाई जितना है बराबर यह एक छोटा सा इंसीजन है एक क्लीन सेजरी होती है और अब एक हफ्ते के बाद यह वाक भी कर रहे हैं को पेन नहीं है सच हल्का सा डिसकंफर्ट बता रहे हैं राइट लेक में आइधिंग टाइम के साथ वो भी सेटल हो जाएगा कि अगर वाफिस कि वाकिंग विदाउट नहीं है लंगडा भी ने जाएं कोई पावर या सेंसेशन में कोई दिफरेंस नहीं है अब कितना चल लेते हो अब कितना चल लेते हो अब कि अज़ा पुटा बरसा अब दर चक्कर लगा लेते हैं चलो फिर आप दर चक्कर लगो ने ने अधिक लिए अबड़ाएं कि अज़ा हो अब दर चक्र लेते हो अब डिएगान।